हेलो एवरीवन, आज हम बात करने वाले हैं साइंस क्वेश्चंस का सेट नंबर ट्वेंटी। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स इससे पहले कि आपने बाकी के सेट्स को ज़रूर देखा होगा, नहीं देखा है तो मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि आप ज़रूर देखिए, क्योंकि ये सभी क्वेश्चंस आपके आने वाले एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं आपको बार बार रिकमेंड करता हूँ कि प्लेलिस्ट ज़रूर चेक कर दीजिए, सारे क्वेश्चंस को देखिए। इस वीडियो में आपको 25 एमसीक्यू देखने को मिलेगा, साथ ही साथ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी देखने को मिलेगा, यानी एक्सप्लेनेशन। तो एंड तक देखिएगा, आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए हेल्पफुल है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन ये कि कुष्ठ रोग का कारण क्या होता है। कुष्ठ रोग जो होता है वो किसके कारण आ, कह सकते हैं कि फैलता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि जीवाणु के कारण ये फैलता है। अगर हम बात करें कि जीवाणु में कौन से जीवाणु, तो माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री नामक जीवाणु के द्वारा फैलता है, ठीक है। और प्रत्येक वर्ष ये तीस जनवरी को मनाया भी जाता है कुष्ठ रोग दिवस, आपको पता है फ्रेंड्स कि तीस जनवरी को मनाया जाता है, ये ध्यान रखिएगा। सेकेंड क्वेश्चन है कि मलेरिया रोग का कारण क्या है। मलेरिया जो रोग होता है वो किसके कारण होता है? मलेरिया होता है परजीवी के कारण, ठीक है, प्लाज्मोडियम नामक परजीवी के कारण होता है, ये ध्यान रखिएगा। जबकि डेंगू जो होता है वो किसके कारण होता है? डेंगू वायरस के कारण होने वाला रोग होता है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। क्वेश्चन नंबर थर्ड, एमीटर के संबंध में यहाँ पे क्या सही होगा? एमीटर, तो ध्यान दीजिएगा, एमीटर की बात करें तो परिपथ में इसको श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, निम्न वैद्युत प्रतिरोध होना चाहिए और कम विद्युत खींचता है। तो ये तीनों के तीनों पॉइंट्स इसके संबंध में बिल्कुल सही है। और भी अगर हम एक्स्ट्रा पॉइंट की बात करें तो ध्यान दीजिएगा, एमीटर धारा का मापन एम्पियर में करता है, ठीक है, एमीटर विद्युत धारा का मापन एम्पियर में करता है। और आदर्श एमीटर का प्रतिरोध, आदर्श एमीटर का प्रतिरोध शून्य होता है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा शून्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि निम्न में से कौन सी सम्मोहक द्रव्य है? सम्मोहक, तो राइट आंसर होगा ल्यूमिनल, ठीक है, ल्यूमिनल ऑप्शन हम बी को टिक कर सकते हैं। एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन उन सभी फ्रेंड्स के लिए जो अभी तक इस बैच के बारे में नहीं जानते। मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, एप्लीकेशंस पे हमारी एक कोर्सेज चल रही है, जुलाई मंथ में स्टार्ट हुई है। उसमें आपको बिहार एसआई के लिए टारगेट बैच करके काफ़ी अच्छे तरीके से स्टडी मटेरियल प्रोवाइड कराया जाए। हर चीज़ देखिए, यहाँ पे मैं आपको ऑफर फीचर्स के बारे में बता दूँ, आपको हर दो दिन पे ऑनलाइन टेस्ट दिया जाता है जो कि काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस होते हैं, हंड्रेड क्वेश्चंस के साथ फुल मॉक टेस्ट। उसके बाद हैंड राइटिंग नोट्स प्रोवाइड कराए जाते हैं, हर दिन आपको हैंड राइटिंग नोट्स मिलेंगे तीन से चार टॉपिक पे, यानी दो दिन पे आपको करीब सात से आठ टॉपिक आपको कवर कराया जाता है। वीडियो सॉल्यूशन दिया जाता है, डेली आपको फिफ्ट सॉरी ट्वेंटी क्वेश्चन करंट अफेयर्स का मिलता है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स होते हैं, जो डेफिनेटली एग्जाम्स में आपको टच करेगा। और ये सभी चीज़ें फ्रेंड्स आपको वन फोर्टी नाइन के साथ मंथली बेसिस पे कराया जाता है। तो अगर आप अभी तक हमारे इस बैच में ज्वाइन नहीं हुए तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा इस कोर्स का, हमारे एप्लीकेशंस को डाउनलोड कर लीजिए और साथ ही साथ इस कोर्स में ज्वाइन हो सकते हैं। और जो लोग हमारे साथ ऑनलाइन टेस्ट व्हाट्सएप पे देना चाहते हैं, डेली रात को दस बजे होता है, तो आप इसके लिए आप इस सभी चीज़ों को फॉलो कर सकते हैं। आपको फिफ्टी रुपये पे करना पड़ेगा इस नंबर पर, ठीक है फ्रेंड्स। व्हाट्सएप करके स्क्रीनशॉट आप इसी नंबर पर भेज दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसको मापने के लिए स्टैलागोमीटर का उपयोग किया जाता है? स्टैलागोमोमीटर का प्रयोग किया जाता है, तो ये होता है पृष्ठ तनाव को मापने के लिए। ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे, पृष्ठ तनाव।
अगला प्रश्न है, रिक्टर पैमाने के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? रिक्टर पैमाने यानी 1935 में चार्ल्स रिक्टर और गुटेनबर्ग द्वारा विकसित किया गया था, बिल्कुल सही है। यह एक लघु गणितीय पैमाना है, बिल्कुल सही। इसे भूकंपीय, भूकंप मापी के उपयोग में नापा जाता है, ये भी बिल्कुल सही है। तीनों के तीनों पॉइंट सही है, कोई भी गलत नहीं है। राइट आंसर कह सकते हैं उपरोक्त सभी कथन बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न कह रहा है कि टाइफाइड या फिर मोतीझरा, ध्यान दीजिएगा इसको एक और नाम से जानते हैं मोतीझरा। हो सकता है कि टाइफाइड ना लिख करके कभी मोतीझरा लिख दे क्वेश्चन को टफ करने के लिए, तो इसको आप याद रखिएगा। इसके उपचार में प्रयुक्त दवा का नाम क्या है? इसमें उपयुक्त दवा जो प्रयोग की जाती है उसको कहते हैं क्लोरोमाइसिटिसिन, ठीक है, क्लोरोमाइसिटिसिन। यहाँ पे राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है फ्रेंड्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इसका फैलने का कारण क्या होता है, यानी कि जो टाइफाइड होता है जिसको हम लोग एक और नाम से जानते हैं मियादी बुखार, आपको पता होगा टाइफाइड को। इसका फैलने का कारण ये होता है कि प्रदूषित भोजन करना या फिर जल तथा रोगी के मलमूत्र द्वारा फैलता है, ये सभी चीज़ें, तो इसको आप याद रखेंगे, ठीक है। क्लोरोमाइसिटिसिन प्रतिजैविक से इसका हम लोग उपचार कर सकते हैं, दवा के रूप में इसका इस्तेमाल किया जाता है। अगला प्रश्न, वृद्ध महिलाओं में आ, कह सकते हैं ऑस्टियोपोरोसिस मुख्य रूप से पाया जाता है, ये किसकी कमी से होता है? ऑस्टियोपोरोसिस एक्चुअली ऑस्टियोपोरोसिस जो होता है वो हड्डी में दर्द होना, हड्डी जो कमज़ोर हो जाती है, हड्डी में दर्द होता है, उसी को ऑस्टियोपोरोसिस के नाम से जाना जाता है। और आपको पता है कि हड्डी से संबंधित तो बात अगर कैल्शियम की की जाए तो बिल्कुल सही होगा, क्योंकि कैल्शियम की कमी के कारण ही हड्डी में कुछ प्रॉब्लम हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किसकी कमी के कारण मैरास्मस या फिर कह सकते हैं क्वासियोसर, क्वासियोकर जो रोग होता है, बीमारी होता है, बताइए किसकी कमी के कारण मैरास्मस या फिर क्वासियोकर जो बीमारी होता है, रोग होता है, ये प्रोटीन की कमी के कारण है। एक्चुअली ये बच्चों में होता है, एक प्रकार का कह सकते हैं कि कुपोषण ही है, तो इसको ध्यान रखिएगा प्रोटीन के कारण। तो राइट आंसर क्या होगा, केवल और केवल दो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, केल्विन पैमाने पर लिए गए केल्विन पैमाने पर लिए गए ताप को सेल्सियस पैमाने पर बदलने के लिए आपको दिए गए ताप में क्या करना पड़ेगा। अगर हम मानते हैं फ्रेंड्स कि कोई केल्विन पैमाने पर 310 ले लेते हैं, 310 केल्विन, ठीक है। अगर हम इसे सेल्सियस पैमाने पर जाना होगा तो क्या करना पड़ेगा, इसमें से 273 को घटाना पड़ेगा, ठीक है। 310 में से अगर मैं 273 को घटाता हूं तो आपको पता है कि 37 डिग्री सेल्सियस जो कि हम कह सकते हैं क्या निकलता है, ये मानव शरीर का टेम्परेचर होता है, ठीक है। सामान्य टेम्परेचर मानव शरीर का 37 डिग्री सेल्सियस। तो क्या हमने देखा, 273 को घटाया जाता है, तो राइट आंसर ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे। ठीक उसी तरह से सेल्सियस को केल्विन में बदलने के लिए हम क्या करते हैं, उसमें जोड़ते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न बनता है कि निम्नलिखित में से किसमें कोई कार्य नहीं किया जाता है, बताइए कि निम्नलिखित में से किसमें कोई कार्य नहीं हुआ।
तो कह सकते हैं कि कपिल अपने कंधे पर 10 केजी भार लेकर के खड़ा है। फिजिक्स में कार्य तभी संभव माना जाता है जब कोई वहाँ पे डिस्प्लेसमेंट हो, यानी कि कोई विस्थापन हो, तभी कार्य संभव माना जाता है। चाहे आप अगर मान लीजिए कि कोई एक दीवार है, ठीक है, दीवार है, और एक बच्चा इस दीवार पे पूरे जोर से दिन भर कार्य कर रहा है, यानी कि उसको धक्का देने की कोशिश कर रहा है, लेकिन उस दीवार पे कोई असर नहीं पड़ता है। तो अगर हम फिजिक्स के अकॉर्डिंग बात करें कि उसने कितना कार्य किया, तो उसने ज़ीरो काम किया, कोई कार्य नहीं किया, ये माना जाता है। लेकिन भले ही उस दिन भर काम करके थक चुका है पूरी तरह से, लेकिन उसने कोई काम नहीं किया, ये फिजिक्स के अकॉर्डिंग होता है, क्योंकि जब तक डिस्प्लेसमेंट नहीं तब तक कोई काम नहीं। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि कपिल अपने कंधे पर 10 केजी भार लेकर के खड़ा है, तो कोई कार्य उसने नहीं किया। तो राइट आंसर हम ऑप्शन ए को टिक करेंगे, कार्य संभव नहीं हुआ है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन है कि योग्य योग्यतम की उत्तरजीविका का प्रतिपादन किसने किया था। जैसे आपको इसका इंग्लिश अक्सर पेपर में देखने को मिलता है, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। तो यहाँ पे कह सकते हैं योग्यतम की उत्तरजीविका राइट आंसर होगा चार्ल्स डार्विन। ठीक है, Charles Darwin option B correct है। समजात अंग होते हैं, समजात अंग होता है और एक समरूप अंग होता है। समजात अंग क्या होता है, संरचना में समान होते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान दीजिएगा, समजात अंग संरचना में समान होते हैं, जबकि समरूप अंग कार्य में समान होते हैं। तो फिलहाल यहाँ पे हम राइट आंसर ऑप्शन ए को टिक करेंगे। और इसके अंतर्गत अगर हम बात करें, जैसे समजात अंग के उदाहरण क्या क्या हो सकती हैं, पक्षी के पंख तथा घोड़े का अग्रपाद कह सकते हैं, मनुष्य का बाजू तथा गाय का अग्रपाद कह सकते हैं। ये सभी संरचना में तो समान होते हैं, लेकिन इनके कार्य अलग-अलग होते हैं। ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, मनुष्य में द्विगुणित क्रोमोसोम की संख्या कितनी होती है। मनुष्य में द्विगुणित क्रोमोसोम की संख्या कितनी होती है। द्विगुणित यहाँ पे बात की गई है, इस वजह से हम लोग 23 को टिक करेंगे। गुणसूत्रों की संख्या 46 होता है, लेकिन द्विगुणित बात की गई है इसलिए 23 को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन, टीबिया नामक हड्डी किसमें पाई जाती है। ये क्वेश्चन भी बहुत बार रिपीट हुआ है। टीबिया नामक हड्डी जो होता है वो टांग में पाया जाता है, बी करेक्ट है। अगला प्रश्न है, मुख में स्टार्च का शर्करा में पाचन किसके द्वारा होता है। मुख में स्टार्च का शर्करा में पाचन किसके द्वारा होता है? टायलिन करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, टायलिन के द्वारा। एपीफाइट्स वे पौधे होते हैं जो अन्य पौधों पर निर्भर होते हैं। एपीफाइट्स जिसको हम लोग अधिपादप के नाम से जानते हैं हिंदी में, एपीफाइट्स वे पौधे होते हैं जो अन्य पौधों पर निर्भर होते हैं यांत्रिक अवलंबन के लिए, यानी कि सपोर्ट्स के लिए, जो कि कह सकते हैं वो निर्भर करते हैं। और अधि जो पादप होते हैं यानी कि एपीफाइट्स होते हैं वैसे स्थान पर उगते हैं जहाँ पे वर्ष भर वर्षा होती रहती है। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन है कि जैविक जगत में होने वाले कार्य, गुण व पद्धति के अध्ययन के इस ज्ञान को मशीनी जगत में उपयोग करने को क्या कहते हैं। इसे हम लोग किस नाम से जानते हैं? बायोनिक्स के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा, बायोनिक्स। जीवों की उत्पत्ति का आधुनिक विचारधारा प्रस्तुत किया। जीवों की उत्पत्ति का आधुनिक विचारधारा किसने प्रस्तुत किया था?
Oparin. D will be correct answer, Oparin. ठीक है, ओपेरिन करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है कि जीवों के निम्नलिखित प्रकारों का विचार कीजिए, निम्नलिखित प्रकारों पर विचार कीजिए, चमगादड़, मधुमक्खी और पक्षी। तो बताइए कि उपयुक्त में से कौन परागणकारी है? परागण किसके किसके कारण होता है, किसके द्वारा होता है? तो चमगादड़ से भी होता है, मधुमक्खी से भी होता है और पक्षी से भी होता है। अक्सर, अक्सर आपको ये पता होगा फ्रेंड्स, पूछा जाता है कि पक्षियों से होने वाले परागण को क्या कहते हैं, जिसको हम लोग ऑर्निथोफिली के नाम से जाना जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो फिलहाल यहाँ पे राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन 1, 2, 3। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत का राष्ट्रीय जलीय प्राणी है? बताइए, भारत का राष्ट्रीय जलीय प्राणी निम्नलिखित में से कौन सा है? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, गंगा के डॉल्फिन। ठीक है, लेकिन मैं आपसे एक छोटा सा क्वेश्चन पूछता हूँ, बताइएगा कि भारत का राष्ट्रीय जलीय जो प्राणी गंगा डॉल्फिन को घोषित किया गया था, कब किया गया था? ये आपके लिए क्वेश्चन है, नीचे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कब किया गया था। अगला प्रश्न है, तालाबों और कुओं में निम्नलिखित में से किस एक को छोड़ने से मच्छरों को नियंत्रित करने में मदद मिलती है? मच्छरों को नियंत्रित करने में मदद मिलती है और ये होता है गैम्बूसिया फिश। ठीक है, गैम्बूसिया फिश एक प्रकार का कीट पक्षी कह सकते हैं, मछली है गैम्बूसिया फिश। धसे हुए रंध्र किसमें पाए जाते हैं? रंध्र का मतलब क्या होता है? स्टोमाटा, जो पत्तियों के ऊपर छोटा छोटा छिद्र होता है ना, उसी को रंध्र कहा जाता है। तो धसे हुए रंध्र किसमें पाए जाते हैं? मरुद्भिद में। और मरुद्भिद क्या होता है? रेगिस्तान में उगने वाले जो पौधे होते हैं जिसको हम लोग जेरोफाइट कहते हैं। मरुद्भिद का मतलब इंग्लिश में जेरोफाइट होता है, तो ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि टर्नर सिंड्रोम में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? टर्नर सिंड्रोम में गुणसूत्रों की संख्या कितना होता है? 45, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। एक और पूछा गया था जो कि हाल ही में पिछली बार एग्जाम्स जो हुआ तो उसमें पूछा गया था क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में कितने होते हैं गुणसूत्रों की संख्या, तो उसमें 47 होता है, ये ध्यान रखिएगा। क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम जिसको क्लीन फिल्टर सिंड्रोम भी कहा जाता है, तो याद रखेंगे 47। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, मेढक के टेडपोल लार्वा में नाइट्रोजनी उत्सर्जी पदार्थ कौन सा होता है? कौन सा होता है? अमोनिया। बी को टिक कर सकते हैं, अमोनिया। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आई हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और साथ ही साथ इसी प्रकार के रेगुलर अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ जुड़े रह सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन रखिए। हम मिलते हैं आपके साथ किसी और वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.